हेलो साथियों, नमस्कार। आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। तो साथियों, आज हम बात करेंगे PPR disease के बारे में। यह जो PPR बीमारी है, जो पेस्ट डेस पेटिस रूमिनेंट्स जिसे PPR कहते हैं, यह जो बीमारी है बकरी और भेड़ में देखा जाता है। ठीक है, ये बीमारी जो गाय भैंस इसमें नहीं देखा जाता, मतलब नहीं होता उसमें। तो आप ये भेड़ बकरी में देखा जाता है और यह एक वायरल डिसीज़ है जिसके वायरस का नाम है मार्बिली वायरस। ठीक है, मार्बिली वायरस के कारण होता है। जैसे अगर इसमें इन्फेक्शन किस प्रकार से फैलता है तो इसके इन्फेक्शन की जो ट्रांसमिशन की बात करें तो ये पशुओं के लार, मूत्र और नाक के स्राव से फैलता है, नाक के स्राव से फैलता है। और जैसे इसके अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो पशुओं में क्या-क्या लक्षण आते हैं, तो पशुओं में नेजल डिस्चार्ज रहता है, जिसमें पशु में मतलब सलाइवेशन हो सकता है नाक से या मुंह से, ठीक है। और पशु को निमोनेटिक फार्म, पशु को निमोनिया भी हो सकता है। और पशु में कफिंग यानी खांसी, सर्दी खांसी ये सब देखा जाता है। और पशु का टेम्परेचर 104, 105, 106 तक चला जाता है। और पशुओं में जैसे पशु खाना पीना बंद कर देता है क्योंकि हाई फीवर के कारण। और जो भी पशु है वो डायरिया मतलब दस्त स्टार्ट कर देती है, कभी-कभी ब्लीडिंग डायरिया भी हो सकती है, मतलब खून भी आ सकता है। तो इस प्रकार से पशुओं में इसके सिम्टम्स आपको देखने मिलते हैं। तो जैसे इसकी अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो आपको, आपको इंजेक्शन लगाना है सेफ्टी ऑफ फॉर सोडियम, आप 1.1 एम जी या 2.2 एम जी के हिसाब से, मतलब के जी बॉडी वेट के हिसाब से आप लगा सकते हैं, ठीक है, जो भी बॉडी वेट है, ठीक है। तो आप, आप और दूसरा इंजेक्शन आपको लगाना है फ्लूनिक्सिन मेग्लूमाइन, जो मेग्लूडाइन इंजेक्शन आता है, आप इसे अपने बकरी में 2 से 3 एम एल लगा सकते हैं, ठीक है, बॉडी वेट के हिसाब से। और आपको एक इंजेक्शन लगाता है, लगाना है सी पी एम, जो क्लोरफेनिरामिन मिलेट है, जिसे हम सी पी एम बोलते हैं, आप इसे 1 से 2 एम एल तक लगा सकते हैं अपने पशु में। और आपको जैसे कि डायरिया को रोकने के लिए आपको बोलस यूज करना है, कोई भी बोलस जैसे कि सल्फाट्रिम बोलस यूज कर सकते हैं या सिफ्लॉक्स मतलब सिप्रोफ्लॉक्सा का बोलस यूज कर सकते हैं, या आप नारफ्लॉक्सासिलिन या टिनिडाजोल का बोलस यूज कर सकते हैं। तो जब जो हमने आपको मतलब इंजेक्शन के बारे में बताया, तो आपको ये तीनों इंजेक्शन आपको लगातार 3 से 4 दिन तक यूज करना है, ठीक है। अगर टेम्परेचर डाउन होता है तो आप बेलामिल या मल्टीविटामिन इंजेक्शन लगा सकते हैं, आप टाइवेट इंजेक्शन डेली लगा सकते हैं, ठीक है। और आपको बोलस यूज करना है 2 से 3 दिन तक डायरिया को रोकने के लिए, और पशु 2 से 3-4 दिन में अच्छे से ठीक हो जाएगा, ठीक है, खाना पीना स्टार्ट कर देगा। और इस बीमारी पशु खाना पीना बंद कर देता है, ठीक है। तो साथियों ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।